आज हम बात करेंगे Yes Bank के बारे में और यह जानेंगे कि कैसे हम पच्चीस रुपये का शेयर तीन सौ रुपये में आसानी से बेच सकते हैं। और दूसरी बात, फ्यूचर में अगर ऐसी कोई घटना हमारे साथ हो जाती है कि जिसमें बड़ी भारी को क्वांटिटी हमने मान लीजिए किसी स्टॉक में बाई की हुई और वो ऐसे ही मान लीजिए कि अचानक गिर जाती है, तो उसमें से कैसे निकलना है, या फिर मान लीजिए कि आप सही वक्त पे एग्जिट नहीं ले पाते हैं और अच्छा खासा डाउन ही हो जाता, बिल्कुल ही गिर जाता, तो उसमें से कैसे फिर हम वापस हमारा प्रॉफिट भी जो है हमने बाई किया उससे भी ज़्यादा प्रॉफिट में कैसे बेच सकते किसी भी स्टॉक को। क्योंकि यह वीडियो आपके लिए फ्यूचर में भी काम देगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट में आप काम कर रहे हैं तो ये, ये नॉर्मल चीज़ है, कोई ना कोई स्टॉक ऐसा बड़ा बड़ी मूवमेंट लॉस में देगी देगी, तो क्या हमें उसमें किस तरीके से आसानी से निकलना है। ऐसा नहीं कि हद से ज़्यादा हम डिप्रेशन में चले जाएं, ये नॉर्मल चीज़ है, आपको ये समझनी चाहिए कि ये होता है ऐसा, तो ये एक स्वाभाविक सी चीज़ है। इसका उपाय क्या है, हल क्या है, हम उस बात पे आज चर्चा करेंगे और बड़ी ही सिंपल तरीके से, क्योंकि क्योंकि आपको पता है कि मैं इस पर हमेशा वही चीज़ शेयर करता हूँ कि जो बिल्कुल आपके लिए सिंपल हो। इसे यही मान के चलिए कि आपने एक बड़ी क्वांटिटी एक सौ आठ नौ के रेट पे ख़रीद के रखी हुई है और अब ये पच्चीस रुपये पे चल रहा है, तो अब हमें कैसे निकलना है इसमें से, और निकलना भी है तो अच्छे मुनाफे में कैसे निकलना है। यह पता है कि ये अब इसका फ्यूचर कोई ख़ास नहीं है, जब तक ख़ास नहीं है जब तक ये प्रॉफिट में नहीं आए, और प्रॉफिट में भी जब तक कि जब तक इसकी इक्विटी को ये बीट नहीं करे प्रॉफिट, जब तक ये असंभव है कि ये वापस ऊपर जाए या बड़ी मूव दे। वीडियो पूरी देखना क्योंकि ये फ्यूचर में भी आपको काफ़ी काम देगा, स्किप मत करना क्योंकि ये पाँच सात मिनट हो सकता है आपके फ्यूचर में काफ़ी काम में दे। आप स्टॉक मार्केट में काम कर रहे हैं तो छोटी से छोटी चीज़ आपको जो अच्छी लगे वो ज़रूर नोट करके रखना चाहिए आपको। अब हम आ जाते हैं अपने मेन टॉपिक पे कि कोई भी स्टॉक हुआ वह मेनली चार तरीके से मूव करती है उसकी प्राइस। वैसे तो बहुत से फैक्टर रहते हैं पर मेनली चार तरीके से काम करती है। आपको पता होना चाहिए कि अगर मान लीजिए कोई स्टॉक ऊपर या नीचे हो रहा है, मतलब कि लंबी अवधि में, तो वो क्यों हो रहा है, है ना, क्योंकि ये वीडियो स्पेशल सिर्फ पोजिशनल ट्रेड के लिए, जिनकी का पैसा फंसा हुआ है, मान लीजिए किसी ने पाँच सात साल के लिए इसमें बाई किया था और वो फंस चुके, उनके लिए मेनली, इंट्राडे वालों के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है। प्राइस मूव हमेशा चार फैक्टर पे करती है। कौन से फैक्टर है? पहला तो अगर कोई कंपनी प्रॉफिट में होती है तब उसकी प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट होगा तो स्वाभाविक से है कि स्टॉक ऊपर जाएगा, लॉस होगा तो ये भी पता है कि भाई स्टॉक में गिरावट आएगी। दूसरा होता है रेवेन्यू। अगर मान लीजिए कि कोई कंपनी लॉस में है पर उसका रेवेन्यू बढ़ रहा है ना, वो बिजनेस अच्छा कर रही है, तो मान लीजिए कि उसके से, इस, उसका स्टॉक की प्राइस भी उसके अनुसार ही मूव करेगी।
तीसरा होता है दोस्त डेप्ट। अगर किसी कंपनी में कर्ज है, अगर वो कर्ज बढ़ता है या कम होता है तब ये मूव करती है। मैं जल्दी बता रहा हूँ क्योंकि आप लंबा वीडियो पसंद नहीं करेंगे मज़े, और आपको वैसे तो ये इसको मेरे को क्लियर बताना चाहिए, पर आप में से अगर कमेंट्स करेंगे तो फिर मैं एक एक पॉइंट बाद में इसके लिए अलग से एक बना दूंगा। पर बाकी क्या है कि अभी आपको जल्दी से बता रहा हूँ। आजकल क्या है, किसी मिलता कुछ भी नहीं है, पर टाइम भी किसी के पास को नहीं है, तो ये प्रॉब्लम है। इसलिए मैं क्या जल्दी जल्दी मैं आपको फटाफट बता रहा हूँ कि वीडियो का टाइम नहीं बढ़े। तो ये और चौथा हो जाता है बिग फिश। बिग फिश से मतलब है कि जो या तो F I I D I I, पर वो स्पेक्यूलेटर, ओरिजिनल पोजीशन नहीं, जो स्पेक्यूलेटर्स रहते हैं ना, उनके कारण अगर कोई स्टॉक में वो एक्टिव है तो वो उस कारण से अप डाउन करता है। मेनली इन चार फैक्टर पे ही स्टॉक मूव करता है। वो दूसरे बहुत से रेशो है, उन पे चर्चा हम अभी नहीं कर रहे हैं, वो डिटेल वीडियो बनाएंगे उस समय करेंगे, है ना। तो ये आपको बेसिक सी चीज़ पता होनी चाहिए। किसी भी स्टॉक में मान लिया आप लंबी अवधि के लिए निवेश कर रहे हैं तो बेसिक सी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब आ जाते हैं हम अपने मेन टॉपिक पे। दोस्तों यह स्टॉक तेरह चौदह रुपये से चला था, जो कि इसने हाई चार सौ रुपये के ऊपर चार सौ चार तक भी गया है ये, और वहाँ से जो गिरा तो इसने पाँच रुपये का लेवल भी तोड़ के ने रुका है। तो ये इसका फ्यूचर है पूरा आज तक का कि ये कहाँ से कहाँ गया और कहाँ से कैसा गिरा। 2018 से इसका बुरा वक्त चालू हो गया दोस्तों। क्यों हो गया था देखें। खैर हम रेशो वगैरह इन पे ज़्यादा डिटेल में अभी चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि रफली बता रहा हूँ मैं एक तरीके से। ये देखिए ईपीएस अठहत्तर से सीधे अट्ठारह पे आ गया था अर्निंग पर शेयर, और उसके बाद से तो रिवर्स ही हो गया, माइनस में चला गया अभी। खैर हमें इस टॉपिक पे नहीं जाना है कि ये, क्योंकि दुनिया को पता है कि इसमें क्या हुआ क्या नहीं हुआ, कितना कर्ज है इस पे क्या है। अपन मेन टॉपिक ये है हमारा कि भाई मान लीजिए कि इसमें अब फंस चुके हैं, अब ये कंडीशन है, इसमें से कैसे निकलेंगे हम। अगर आपके पास पाँच दस हज़ार शेयर होते, बीस पच्चीस हज़ार शेयर होते हैं, तो अब इसमें से निकलना कैसे। मान ली, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि के लिए है, न कि इंट्राडे वगैरह के लिए, लंबी अवधि के लिए जिन्होंने निवेश किया है उसके लिए स्पेशल ये वीडियो है। और उन इंसानों के लिए कि मान लीजिए कल से ऐसी आपके साथ परिस्थिति खड़ी होती है तो उसमें से कैसे आसानी से निकलना है। तो करना कुछ भी नहीं है दोस्त, हमें सेम कंपनी इसके जैसी वैसी देखनी है, कि जो फ्यूचर में अच्छा काम करे। हमारा मान लीजिए कि इसमें हमने इन्वेस्ट किया था, है ना, पाँच साल दस साल के लिए, मान लीजिए कि 2030 के लिए मैंने इसमें इन्वेस्ट किया था, क्या हुआ है कि मैं ये पोजिशनल और लंबी अवधि के लिए ही है, पोजिशनल भी नहीं बोल सकते इसको, तो लंबी अवधि के लिए जिन्होंने पोजिशनल में जो उड़ गए वो उड़ ही गए होंगे, जिनको नुकसान जो होना था, क्योंकि पोजिशनल और इंट्राडे वालों को तो क्या तिरछक दृष्टि चाहिए, उनके लिए तो काफ़ी एक्टिव किसी भी शेयर में फिर हम काम कर रहे हो, उसके लिए मैं आने वाले वीडियो में बताऊंगा। जैसे कि मैं अभी इंट्राडे के लिए बताता हूँ, आप सारे वीडियो देख लीजिएगा। अगर एक में भी स्टॉप लॉस तो छोड़िए, जो मेरी बाइंग प्राइस है वो भी कभी वापस से टच की हो तो, तो उसके लिए क्या आपको थोड़ा समय देना पड़ेगा। अभी तो क्या थोड़ा लंबे वीडियो हो जाते हैं तो कोई देखना पसंद नहीं करता है, तो ये तो फिर खैर लंबी दूसरी बात है। अपन मेन टॉपिक पे आते हैं। करना कुछ भी नहीं है आपको, सेम कंपनी आपको देखनी है। सेम का मतलब ये है कि इसी के जैसे, इसके जैसे हमने कोई इससे शादी नहीं करी है, मतलब इसके प्राइस के आसपास। ऐसा नहीं है कि आपने ये छब्बीस पच्चीस छब्बीस पे चल रहा, ये पच्चीस छब्बीस पे चल रहा है और आपने रिलायंस या हज़ार दो हज़ार रुपये शेयर वाले ले ली देख ली है। आपको वही कंपनी देखनी है कि जो इसके सेम चल रही हो। अब कोई भी कंपनी बढ़ेगी कब? कंपनियां हमेशा, मैंने बताया वो चार फैक्टर तो रहते ही हैं, प्रॉफिट है, रेवेन्यू है, डेप्ट है, है ना, एक बिग फिश है, वो तो अलग ही पिक्चर है, वो तो क्या उलझाने का काम करते हैं। सबसे महत्वपूर्ण रहता है कि जो जी किस सेक्टर में काम कर रही है। अब ये बैंकिंग सेक्टर में काम कर रही थी, आप इसको अच्छे से समझना। अगर इसको समझ गए ना तो आप फ्यूचर में अगर आपके साथ कुछ भी होता है तो आप किसी भी कंपनी में से आसानी से सस्ते उस्ते निकलोगे। ऐसा नहीं कि रोने गाने बैठ गए या फिर उससे कहीं कुछ भी नहीं होता है, क्योंकि स्टॉक मार्केट में तो क्या आपको जितना हद से ज़्यादा दिमाग लगाया ही नहीं जाता है। जिसने दिमाग लगाया है उसका अकाउंट साफ हुआ है, क्योंकि इसमें एक गलती मतलब सीधा अकाउंट पे वार होता है। तो इसमें क्या है, हद से ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया जाता। नॉर्मल चीज़ें, बेसिक से चीज़ें पहले आनी चाहिए, वो भी परफेक्ट तरीके से। तो वो चार चीज़ें तो है आपको, प्रॉफिट, रेवेन्यू आ गया, डेप्थ आ गया, ये है ना, बिग फिश आ गई। उसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है कि वो किस सेक्टर से है, क्या वो सेक्टर ग्रो कर रहा है, मान लीजिए कर रहा है ना, उसमें वो कंपनी व्यवस्थित काम कर रही है। मैं अभी उदाहरण भी बताऊंगा आपको। क्या मान, एक पल के लिए यही मान रहा हूँ मेरा पैसा फंसा होता, दस बीस हज़ार क्वांटिटी फंसी होती तो मैं तो ऐसे ही आसानी से निकलता, वो बिना टेंशन से। कैसे मैं बताता हूँ, सेम कंपनी आपने देखनी है इसी के लेवल की, मतलब कि Share Price में है ना, आप वो चूज़ कर लीजिए।
कौन से सेक्टर ग्रोइंग है आने वाला वो देखिए। तो उदाहरण के तौर पे बता देता हूँ कि जैसे एक स्टॉक है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस, मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप जाके खरीद ही लीजिए, मैं तो अपना बता रहा हूँ कि मैं कैसे ट्रेड लेता हूँ, मैं कैसे चयन करता हूँ। सेम प्राइस मैंने चयन कर ली, अब वही थोड़ा बहुत आगे पीछे चलेगा। ग्रोइंग इंडस्ट्री है, ये किनको लोन देती है? छोटे मजदूर वगैरह को, छोटे इंसानों को, बड़े बड़े इंसानों को नहीं देता है, जैसे विजय माल्या फालिया जैसे को, है ना। ये उन इंसानों को जैसा देता है कि मान लीजिए कि दो किस्त भी नहीं चुकाए तो इनके जो प्यून रहते हैं वही उनको चमका के ना आसानी से पैसा, मतलब ये डिफ़ॉल्ट कभी इनका एनपीए बढ़ेगा ही नहीं, संभव ही नहीं है कि ये बढ़ जाए। आपको थोड़ा लॉजिक भी लगाना पड़ेगा। आपने देख लिया कि नहीं यार ये फ्यूचर में अच्छा ग्रोथ कर सकती है, क्योंकि सालाना इसका तेरह परसेंट से ज़्यादा का ग्रोथ है। अभी इसकी इतनी डिटेल अपलोड नहीं है, लेकिन ये इस पे है जब ये रेट में लिस्ट होने के लिए, तो ये क्या है कि सेबी के पास पुरानी तीन चार साल की डिटेल्स पहुंचाती है ये, तो उसमें मैं बता दूंगा एक साइट है, तो उस पे से क्या आएगा आप आसानी से इसकी पुरानी डिटेल्स भी निकाल सकते हैं, या फिर मैं इसका पूरा डिटेल वीडियो बताऊंगा बनाऊंगा तब बताऊंगा आपको, है ना। उस पे से इसका ग्रोथ अच्छा है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, कंटिन्यू प्रॉफिट कर रही है ये। Yes Bank का प्राइस है उसके प्राइस के पास में है, तो मैं कुछ भी नहीं करूँगा, वो शेयर इसमें कन्वर्ट कर दूंगा। मुझे दिख रहा है कि नहीं यार उसका फ्यूचर ख़राब है, और हंसते हंसते मान लीजिए कि 2030 में मुझे एग्जिट ले, एग्जिट लेना है, तीन सौ रुपये के टारगेट मैंने कैसे दिया, उसी के आधार पे दिया है, इसकी ग्रोइंग प्राइस देख, ग्रो, ग्रोथ रेट देख के दिया हुआ है। वो कैसे कैलकुलेट करने, रेशो पे अभी हम जा भी नहीं रहे और डिटेल कुछ बता भी नहीं रहा हूँ मैं, सिर्फ आपको एक बेसिक सी चीज़ें बता रहा हूँ कि जिसको आप इतना डीप समझते हैं या इतना ख़तरनाक समझते हैं कि नहीं यार स्टॉक मार्केट तो बहुत ही भयानक है कि इसमें एक बार मर जाता है तो भाई आपको ज़रूरी थोड़ी इनके उससे शादी करनी है कि यार Yes Bank खरीद लिया तो वापस उसी पे हम उसी से ही हमको वापस कवर करना है पेमेंट। सिंपल सी चीज़ है, वो ख़राब है। दूसरे मान लीजिए किसी बस में जा रहे हैं, वो ख़राब हो गई तो यही करोगे ना, उसमें से उतर के दूसरी में बैठ जाओगे। ऐसा थोड़ी हो उसका इंतज़ार करोगे कि यार ये आज सही हो, जब आपको पता ही है कि सही होनी ही नहीं है तो इंतज़ार तो करने से रहे नहीं आप। तो इससे अच्छा बस वही लॉजिक इसमें लगाइए। पर व्यवस्थित ग्रोइंग इंडस्ट्री देखिए, व्यवस्थित कंपनी देखिए। मैंने एक उदाहरण दिया है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस का, और मैं डिस्क्लेमर भी दे देता हूँ कि इसमें मेरी बड़ी भारी क्वांटिटी है उज्जीवन में।
बहुत पहले ही खैर मैंने तो ले ली हुई है, पर मेरे क्योंकि एक इंसान आया था जिसकी क्वांटिटी एक सौ नौ रुपये पे अटकी हुई है, अच्छी क्वांटिटी उनकी भी। और अब वो मेरे से कैसे मिले क्या, वो लंबी कहानी है। पर तो उन्होंने मेरे से यही क्वेश्चन किया कि मान लीजिए कि आपका पेमेंट फंस जाता और ऐसे तो कैसे निकलते आप। तो मैंने सोचा कि इस पे पहले एक वीडियो बता देता हूँ, उनको भी अब लिंक सेंड कर दूंगा कि आप ये देख लीजिए। सिंपल सा है, मतलब दिमाग पे लोड स्टॉक मार्केट में नहीं दिया जाता और इंट्राडे में तो बिल्कुल भी नहीं दिया जाता है। इंट्राडे में तो आपको बेसिक ही चाहिए क्या। तो ये छोटा सा लॉजिक है, अगर इसको गहराई से समझोगे आपके लिए तो बहुत काम की चीज़ है, नहीं तो आपके लिए दो मिनट का काम है कि यार क्या बताए कि इसमें से इसमें कन्वर्ट कर दो। ये तो सभी करते हैं, सभी करते हैं, यह बात सही है, तरीका नहीं पता है ना, सभी करते हैं, यह बात सही मानी आपने कि चलो सभी ने एग्जिट लिया होगा अगले स्टॉक में, स्वाभाविक से आए कि उन्होंने खरीदा ही होगा। पर कब खरीदना, कौन सी प्राइस पे खरीदना, कौन सी इंडस्ट्रीज़ में खरीदना, अगर मान लीजिए कितना आसान और जि, जिन्होंने किया होगा उन्होंने किया ही होगा, पर अगर सभी कहते करते तो फिर इतना रोते भी नहीं। मान लीजिए इतना गिर गया है तो ये तब के लिए है कि मान लीजिए आप एग्जिट सम, सही समय पे नहीं ले पाए तब के लिए है। अगर मान लीजिए कोई कंपनी ख़राब है और एग्जिट ले लिया है तो अच्छी बात है कि आप बाहर हो जाइए। मान लीजिए कि नहीं निकल पाए और फंस गए तो आप उसमें इस तरीके से निकले, कोई भी कंपनी हो मान लीजिए, फिर वो जो जिस प्राइस पे चल रहा है व्यवस्थित आपको एग्जिट लेना है तो पहले कंफर्म कीजिए कि वैसी कौन सी कंपनी है जो उससे अच्छा ग्रोथ दे दे सकती है और आने वाले जितने, क्योंकि ये सिर्फ पोजिशनल के लिए, लंबे अवधि के लिए, तो आप समझ रहे हैं कि इसमें लंबी समय के लिए, उतने समय के लिए मान लीजिए कि मैं किसी और स्टॉक में इन्वेस्ट करता करूँ तो ऐसा कौन सा स्टॉक है वो आसानी से मिल जाता है क्या। ये सब बोलने की बात है कि मल्टीबैगर स्टॉक वगैरह नहीं मिलते हैं, बड़े आसान इस तरीके से आप फाइंड आउट करोगे बहुत आसानी से होगा। कैसे करना है ये मैं आने वाले वीडियो में एक एक वीडियो डालता रहूँगा, आप पूरा देखना, आधे अधूरे इसमें कुछ भी नहीं मिलना है। अगर आपको नहीं देखना है, कुछ भी नहीं करना है और कमाना है तो फिर मेरे इंट्राडे वाले स्टॉक देख, इंट्राडे वाले वीडियो देख लो, उसमें आपको कुछ भी नहीं, सिंपल सा लॉजिक बताया है, उस पर ट्रेड करो। जीवन में एक भी ट्रेड, मुश्किल से एक दो ट्रेड मान लीजिए गल, गलत हो जाएंगे, पर कभी गलत होने का सवाल ही नहीं पैदा होता है उसमें। और ऐसा नहीं है कि वो मैं सिर्फ यूँ ही दो लकीर या इस पे खींच के बता देता हूँ, उस पर मेरे को काफ़ी, अगर ऐसे नैरो रेंज ढूंढ के देने होते तो आपको रोज़ मैं बीस से पच्चीस स्टॉक दे सकता हूँ आसानी से। पर कौन सा ब्रेक कहाँ पे देना है और कौन सा उसी फैक्टर पे काम करेगा कि जो आपको आसानी से समझ में आ जाए तभी देता हूँ, वरना देता ही नहीं हूँ।
तो सिंपल सी चीज़ है, अगर आपको मान लीजिए अगर कोई कंपनी में आपका पेमेंट फंस गया है, उसको अगर वापस जो आपका टारगेट प्राइस है उस पर बेचना है तो आपको कुछ नहीं करना है। जो जिस भाव पे आप एग्जिट ले रहे हैं सेम उसके आसपास की कंपनी देखिए, क्वालिटी वाली कंपनी चेक करिए, ग्रोइंग इंडस्ट्री जो आने वाले समय में बड़ी हो सकती है। और बड़ी कंपनी कभी बड़ी नहीं बड़ी बनेगी, छोटी कंपनी ही बड़ी बनेगी। तो ऐसा कि जिससे आपका लॉस भी कवर हो जाए, क्योंकि आपका एक नियम होना चाहिए कि नहीं यार हमने स्टॉक मार्केट में एंट्री ली मतलब कि जीवन में नुकसान नहीं होना चाहिए। और हम एंट्री लेते हैं कि नहीं जीवन पहले नुकसान का ही सोचते हैं कि इसमें कितना ख़त्म हो जाएगा, तो आप कहाँ से कमाओगे। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक कीजिए, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। धन्यवाद।